तो भाईयों मेरे व्लॉग में आपका सागत है मैं कई महिनों बाद बना रहूं लगता है वीडियो तो मैं दिखाने जा रहा हूं अभी जान रहें आप सभी लोग की बरतात का सीजन है बहुत पानी गिर्ध है इधर से पुरा वाल से आलक्ष हो गया है हो गया था अभी पानी काफी कम हो गया है क्योंकि बहुत दिन से बारिस नहीं होगा है आज हो रहे थोड़ा थोड़ा तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा और इधर से पूरी हरी आली चाही देज़े देख सकते पूरा खेत धान की सीजन है लगाने का धान लगाने तो मैं दि इस तरह पेकमेड पूरा फट गया है पानी के वज़ास से पहले का मेरे पास एक छोटा सा क्लिप पड़ा हुआ है मैं उसको दिखाता हूं फिर उसके बाद अभी जो हालत हुआ है इसका देख सकते हैं इस प्रकार का हालत हो गया है काफी दिन पहले हुआ था उस दिन रात अब क्योंकि और एक जगह है जहाँ पर पानी थोड़े जहरने जैसा ही बहता है जहरना तो नहीं बोल सकते उसको यहाँ पर पूरा ऐसे काफी बड़ा मेड था यहाँ पर पूरा भार दिया पानी अबुधर हम लोग जाएंगे उस तरफ कि यहाँ से अब लबा जंप बने तो बाकी मेरे को चपल पहनने का आदत नहीं है इसलिए मेरे को खत्रा महसूस होता है चपल पहनने से आज पहन लिया हूं लेकि पूरा देख सकते हैं इधर पूरा नाला है इधर से पानी बहना छोड़के इस खेत के बीच से जाता है और वहाँ पर वहाँ पर भी एक मेर था उसको भी फाड़ दिया पूरा क्या बताओं क्या क्या हो जा रहा है अभी कहीं पर पानी ने गिर रहा है कहीं पर बहुंच जादा गीर रहा है कहीं पर थोड़ा मोडा गीर रहा है पूरा फसल बरबाद देख सकते हैं यहां से बस में जा रहा हू इस जह का एक वो दिखाता हम आपके देख सकते हैं पूरा यहां पर कैसे यह पानी यहां से बहते हुए जा रहा है यहां से जबकि जाना चाहिए इधर से कुछ कर भी नहीं सकते पानी पानी को कंट्रोल कौन ही कर सकता है यहां पर पूरा फार दिया इस जगह को खत्ता में यहां कर जाना चाहिए यहां से पूरा पानी बहरा इधर से और फिर इधर जा रहा है यह ज़र नटाई अब मैं आप लोग को नीचे तरफ से जा के दिखा रहा हूं यहां पे का इधर से एक रास्ता है इधर साइट से ही कढ़ने का तो यहां से दिखता है टोटल यहां पर का पूरा यहां से दिखेगा मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूं पूरा यहां तो हर्याली चाही हुए है यहां पर से गिरे तो नहीं बचेंगे दिखा रहा हूँ मैं आपको देख सकते हैं इस तरह का हालत है यहाँ पर पूरा मेट्टी गिर रहा है अब फी मुस्कीलों का सामना करते हुए मैं पहुची गया यहाँ पर पूरा देख सकते हैं मैं उस तरब था और नीचे गया था अभी पूरा यहां पर एक पेड़ था पुराना वो भी तूट गया पूरा तो ठीक है अगर वीडियो में मज़ा आया होगा तो सब्सक्राइब कर दीजेगा और मज़ा नहीं आया होगा तो डिसलाइक कर दीजेगा कम से कम पताच चल पाएगा